स्टूडेंट, तो आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं भक्ति काल को हिंदी साहित्य का swarnyug क्यों कहा जाता है, ठीक है। तो swarnyug क्यों कहा जाता है, इसके लिए मैंने आपको एक लेक्चर वीडियो दी थी पूरी भक्ति काल की, जो जिसमें हमने भक्ति काल के कवि, भक्ति काल की विशेषताएं और भक्ति काल को समझा था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसके लिए आप कमेंट कीजिए, आपको लिंक हम सेंड कर देंगे, तो वहाँ से आप देख सकते हो। और अब हम देखेंगे भक्ति काल को हिंदी साहित्य का swarnyug क्यों कहा जाता है, तो हम यहाँ पे इसको समझने वाले हैं क्योंकि ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है परीक्षा की दृष्टि से। कक्षा नौवीं ग्यारहवीं का हिंदी का पेपर अभी होने वाला है, तो उसमें एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। तो क्या है इसमें हम समझते हैं। भक्ति काल में जो है कबीर, तुलसी, सूरदास, मीराबाई आदि जैसी महान विभूतियों का आविर्भाव हुआ है, ठीक है। और इनकी अमृतवाणी से जन सामान्य को अभूतपूर्व शांति तथा सुख का अनुभव हुआ, ठीक है। इस काल का साहित्य अनुपम एवं स्वर्ण आदर्श है। क्या है? इस काल का साहित्य अनुपम एवं स्वर्ण आदर्श है। और जिस युग में कबीर, जायसी, तुलसी, सूर जैसे प्रसिद्ध कवियों और महात्माओं की अमृतवाणी उनके अंतःकरण से निकलकर देश के कोने कोने में फैली थी, उसे आदित्य के इतिहास में भक्तिकाल कहा जाता है। वह युग वास्तव में जो है swarnyug के साहित्य से पूर्ण था, इसीलिए भक्ति काल को हिंदी साहित्य का swarnyug कहा जाता है। तो हम लोग एक बार फिर से इसको समझते हैं। अभी तो मैंने आपको ऐसे ही बता दिया, तो आपको लिखना क्या है एग्जाम में कि भक्ति काल में जो है कबीर, तुलसी, महात्मा, ठीक है, कबीर, तुलसी, सूरदास और मीराबाई जैसी महान विभूतियों का आविर्भाव हुआ है, ठीक है। और इनकी जो अमृतवाणी जो है वो जन सामान्य को अभूतपूर्व, ठीक है, अभूतपूर्व शांति तथा सुख का अनुभव कराती है। और इस काल का साहित्य जो है अनुपम एवं आदर्श है, ठीक है, अनुपम एवं आदर्श है इस काल का साहित्य। और जिस युग में कबीर, जायसी और तुलसी और सूर जैसे प्रसिद्ध कवियों और महात्माओं की अमृतवाणी जो है, अमृतवाणी जो है उनके अंतःकरण से निकलकर वो है देश के कोने कोने में फैली है, ठीक है, अंतःकरण से निकलकर देश के कोने कोने में फैली है। उन्हें आदित्य के इस इतिहास में, उन्हें आदित्य के इस इतिहास में भक्तिकाल कहते हैं, ठीक है। अब यह जो है वास्तव में swarnyug के साहित्य से पूर्ण था यह काल, तो इसे हम भक्ति काल कहते हैं। अतः हम कह सकते हैं कि भक्ति काल को हिंदी का swarnyug कहा जाता है। क्यों? क्योंकि इसमें ये सब जो कवि वगैरह थे, इन्होंने अपनी जो है वाणी रखी, अपनी जो रचनाएं रखी, अपनी कविताएं वगैरह रखी हैं, तो इससे जो है जन सामान्य को बहुत ही ज़्यादा जो है एक कह सकते हैं सुख शांति का अनुभव हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी कंप्लीट हो जाता है। अब अगली वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक पे देखेंगे। अगर आपको किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप में से किसी ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you so much. मिलेंगे अगले वीडियो में।